Allahabad University में नवप्रवेशी छात्र छात्राओं को काफ़ी समस्याओं से गुजरना पड़ता है, क्योंकि वो पहली बार Allahabad University में पढ़ने जा रहे हैं। उन्हीं समस्याओं में से एक समस्या ये है कि हम अपने सिलेबस को कैसे डाउनलोड करें। तो इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के कोर्सों, जितने भी कोर्स हैं उन सभी कोर्सेज के सिलेबस डाउनलोड करना आपको सिखा देंगे और आप इस सिलेबस को डाउनलोड कर लीजिए। हालांकि अभी ऑफिशियली तरीके से ये नहीं बताया गया है कि 2022 के लिए आपको कितना पढ़ना है, लेकिन ये मान के चलिए कि जितना पिछले साल था उतना तो आपका रहना ही रहना है। तो आप अपनी तैयारी अभी से कंटिन्यू कर सकें, इसलिए मैं आपको सिलेबस बता रहा हूँ, ठीक है। और वो भी Allahabad University के ऑफिशियल वेबसाइट से आप खुद डाउनलोड करेंगे और वो सिलेबस आपके मोबाइल में भी होगा। तो इसके लिए आपको ना किसी पीडीएफ की ज़रूरत होगी और ना ही कोई और सोर्स की ज़रूरत होगी। बस वीडियो को देखते जाइए और जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आप वैसे वैसे करते जाइए, आपका जो है सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा आपके कोर्स का, जो भी आप सब्जेक्ट लिए होंगे। इसके लिए करना क्या है आपको, इसके लिए आपको आ जाना है गूगल की, गूगल क्रोम में और वहाँ पर जो है सर्च करना है Allahabad University. और Allahabad University सर्च करने के बाद ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाइए, जो कि यहाँ पर आपको इस तरह से जब दिखेगा तभी आप यहाँ पर आ, मान लीजिएगा कि आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है। वैसे आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर आना आता होगा। तो फिर यहाँ पर देखिए इस गोले पर यहाँ जो थ्री थ्री लाइन खींची गई है इसी पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्लिक कर दिया तो इस तरह से कुछ आता है, ठीक। जब इस तरह से कुछ आएगा तो यहाँ पर आपको फैकल्टीज़ दिख रही है, ठीक है। तो आपको इस फैकल्टीज़ पर टिक करना है, ठीक है। जैसे टिक करेंगे तो यहाँ पर आप सबके सामने यहाँ पर चार चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। उन चार चीज़ों में पहली चीज़ है फैकल्टीज ऑफ आर्ट, दूसरा फैकल्टी ऑफ साइंस, तीसरा फैकल्टी ऑफ कॉमर्स और चौथा जो है आपका फैकल्टी ऑफ लॉ। आप किस कोर्स में अपना एडमिशन कराए हैं, यदि आप बीए के हैं तो डेफिनेटली आपका फैकल्टी ऑफ आर्ट्स होगा, बीएससी के हैं तो फैकल्टी ऑफ साइंस। तो जिस भी कोर्स में आप हो, मान लीजिए मैं फैकल्टी ऑफ आर्ट में चल रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो फैकल्टी ऑफ आर्ट में जो है आप यहाँ पर उस पर क्या कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करेंगे तो इससे इस तरह से आपके सामने इतनी चीज़ें दिखेंगी, ठीक है। तो आपका क्या करना है, जैसे आपको एशियन हिस्ट्री के सिलेबस डाउनलोड करना है तो आपके पास ऊपर एशियन हिस्ट्री है उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो क्लिक करोगे तो इसका भी इंटरफेस इस तरह से खुल जाएगा और जैसे यहाँ पर खुलेगा, यहाँ पर इसके बारे में तमाम चीज़ें हैं और यहाँ पर आप सबको सिलेबस दिख रहा है, ठीक है। अब आप इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सिलेबस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसे मिल जाएगा। अब चूंकि आप ये एशियन हिस्ट्री है तो एशियन हिस्ट्री बीए, एमए मतलब और तमाम मतलब कि कोर्सेज होते हैं जिनमें एशियन हिस्ट्री पढ़ाई जाती है। तो आप अपने कोर्स को सेलेक्ट करिए। तो आपका कोर्स यदि बीए है तो आप बीए पर क्या कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए। तो बीए पर क्लिक करने के बाद इस तरह से डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर जो डाउनलोड है यदि आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका ये सिलेबस क्या हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है।
और कुछ देर के बाद जैसे देखिए यहाँ पर हमारे में डाउनलोड हो गया और ये पीडीएफ फाइल आपकी आ जाएगी और आप अपना जो भी बीए पार्ट वन पार्ट टू किसी भी आप मतलब ईयर में होंगे तो आपका यहाँ पर सिलेबस मिल जाएगा। यदि आप मतलब कि किसी और कोर्स का सिलेबस यहाँ डाउनलोड करना चाहते हैं तो बैक करके आपको फिर से वहीं पर आना होगा, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ फैकल्टी आप जो है आपका यहाँ पर ये थोड़ा सा बंद हो गया, तो आप सभी को बैक करके यहाँ पर फिर से वहाँ जहाँ से आप डाउनलोड किए थे सिलेबस वहाँ पर आ जाइए। जैसे आप बीएससी के हैं तो आप फैकल्टी ऑफ साइंस पर क्या कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद ऐसे आपका खुल जाएगा। तो आपको जिस भी कोर्स का सिलेबस चाहिए, तो आप केमिस्ट्री का चाहिए तो केमिस्ट्री पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर जैसे ही केमिस्ट्री पर क्लिक करेंगे इस तरह से इंटरफेस कुछ समय लगेगा, खुल जाएगा, जैसे भी आपकी नेट की स्पीड होगी। और उसके बाद यहाँ पर सिलेबस पर फिर से ऐसे क्लिक कर लीजिए। तो आपको चूंकि बीएससी का सिलेबस डाउनलोड करना है तो आप बीएससी पर क्लिक कर दीजिए और इस तरह से बीएससी का भी सिलेबस आपको क्या मिल हो जाएगा, मिल जाएगा। तो आई होप कि यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल है और आपको इससे कुछ फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और ऐसी और वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।